तो फाइनली नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले 2023 की सबसे बड़ी scholarship अपडेट के बारे में, जो कि आईईटी की तरफ से निकलकर सामने आ रही है। इस scholarship प्रोग्राम के अंदर आप सभी को एज ए अवार्ड यहाँ पर 10 लाख रुपीस तक की मिल सकती है। 10 लाख रुपीस तक की अवार्ड यहाँ पर इस scholarship प्रोग्राम में रखा गया है। तो यहाँ पर कैसे आपको अप्लाई करना है इसके बारे में बात करेंगे, क्या क्या क्राइटेरिया होने वाला है इसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन मैं आप सभी को बता दूं, इस scholarship को यहाँ पर अटेंड करने के लिए सबसे पहले तो आपके यहाँ पर ऑनलाइन टेस्ट होने वाली है। क्या क्वेश्चन होने वाले, कैसे आपकी टेस्ट होने वाली है, टेस्ट का पैटर्न क्या होने वाले, इसके बारे में पूरी बात करने वाले हैं। कौन कौन से लोग यहाँ पर एलिजिबल होने वाले हैं, कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, इसके बारे में भी पूरी बात करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आप सभी को यहाँ पर अपडेट कर दूं आईईटी के बारे में। आईईटी आखिर होती क्या है, तो यहाँ पर आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगर आप लोग गूगल पर सर्च कीजिएगा, जिसका फुल फॉर्म यहाँ पर institution of engineering and technology होने वाला है, जो कि वर्ल्ड की यहाँ पर largest multidisciplinary professional engineering institution है। तो बहुत बड़ी इंस्टीट्यूशन है ये वर्ल्ड के, जिसके तरफ से आपको 10 लाख रुपीस तक की यहाँ पर award as a scholarship award यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। सो फाइनली हम लोग यहाँ पर बडी फॉर स्टडी के ऑफिशियल साइट पर पहुंच चुके हैं, जहां पर आपको आईईटी इंडिया scholarship प्रोग्राम के बारे में सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी। यहां पर आप लोग देख सकते हैं आपको 10 लाख तक की यहां पर scholarship अवार्ड यहां पर मिल सकती है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो आप लोगों को थोड़े नीचे चले जाना है। यहाँ पर आप देखेंगे IET India scholarship awards 2023 के बारे में सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी। सबसे पहले अगर डेडलाइन की बात करें तो आप लोग देखेंगे 3 जून 2023 से पहले आपको अप्लाई कर देना है। अगर बात करें कौन कौन से लोग एलिजिबल होने वाले, तो open for students studying in first, second, third और fourth year of a full time regular under graduate engineering programme. मतलब अगर आप लोग अंडर ग्रेजुएट engineering प्रोग्राम में इनरोल्ड है, अगर आप लोग फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में, थर्ड ईयर में, फोर्थ ईयर में, तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बस आपकी इंस्टीट्यूट या फिर आपकी कॉलेज यहाँ पर AICTE या फिर यूजीसी के द्वारा यहाँ पर रिकॉग्नाइज्ड होनी चाहिए। इसी के साथ आपको 60% मार्क्स यहाँ पर आनी चाहिए। एक्स्ट्रा कोई भी एक्टिविटीज में अगर आप लोग यहाँ पर इन्वॉल्व रहते हैं अपने कॉलेज में, जैसे कि सेमिनार वगैरह में, तो यहाँ पर आपके लिए एक प्लस पॉइंट हो जाएगी। तो कुछ यही नॉर्मल सारी इंफॉर्मेशन है जिसे आप लोग यहाँ पर एक बार देख लीजिएगा। इसी के साथ कोई भी एज लिमिट्स यहाँ पर नहीं रखी गई है। आपकी एज यहाँ पर कितनी भी हो, आप लोग यहाँ पर एलिजिबल होने वाले, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। Application is open for all IET members and non members, मतलब जो कि आईईटी के मेंबर्स है उनके लिए भी एप्लीकेशन ओपन है, और जो नॉन मेंबर्स है वो लोग भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। For all branches of engineering, engineering के किसी भी ब्रांचेस से अगर आप लोग यहाँ पर आ रहे हैं तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लेटरल एंट्री स्टूडेंट्स भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, जिन्होंने यहाँ पर बीटेक को ज्वाइन किया, बीटेक प्रोग्राम को ज्वाइन किया है और सेकेंड ईयर में है, तो वो लोग भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। क्या बेनिफिट्स आपको यहाँ पर मिलने वाली, बेनिफिट्स के बारे में इन्होंने मेंशन नीचे यहाँ पर कर रखा है। बेनिफिट्स के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर for regional round of selection, यहाँ पर जो भी सिलेक्शन होने वाला है यहाँ पर दो लेवल का होने वाला है। पहले यहाँ पर रीजनल लेवल का होने वाला है, दूसरा यहाँ पर नेशनल लेवल की होने वाली है। तो अगर आप लोग यहाँ पर रीजनल लेवल में सेलेक्ट हो जाएंगे तो आप देखेंगे there will be 5 regional centre and the scholarship award will be as follows. 5 regional ऐसे सेंटर होने वाले हैं जिसमें अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो जो कि यहाँ पर रनर अप राउंड विनर होंगे उससे यहाँ पर साठ हजार रुपए प्लस सर्टिफिकेट प्लस आईईटी के मेंबरशिप यहाँ पर मिलने वाली है।
दूसरा यहाँ पर क्या है, रीजनल राउंड रनर अप के लिए यहाँ पर फोर्टी थाउजेंड रुपीज और इसी के साथ सर्टिफिकेट प्लस आईईटी मेंबरशिप यहाँ पर मिलने वाली है। अगर आप लोग यहाँ पर रीजनल लेवल को कंप्लीट करके आगे बढ़ जाएंगे, आगे मैं आपको बात करूंगा कैसे आपको यहाँ पर अप्लाई करना है, कैसे टेस्ट को देना है, टेस्ट का पैटर्न क्या होने वाला है, ये मैं आपको यहाँ पर ओवरव्यू दे रहा है इस प्रोग्राम के बारे में, उसके बारे में पूरी बात करेंगे आगे। उसके बाद अगर बात करें नेशनल फाइनल्स के लिए यहाँ पर क्या सारी चीजें आपको मिलने वाली है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं विनर को यहाँ पर थ्री लाख रुपीज मिलने वाली है, प्लस सर्टिफिकेट मिलने वाला है, आईईटी मेंबरशिप भी मिलने वाली है। फर्स्ट रनर अप को एक लाख सत्तर हजार मिलने वाला है, प्लस सर्टिफिकेट मिलने वाला है, प्लस आईईटी मेंबरशिप मिलने वाली है। सेकंड रनर अप को यहाँ पर एक लाख पचास हजार plus certificate plus IET membership मिलने वाली है। तो फाइनली अगर बात करें क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर लगने हैं, तो कोई भी आपको डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर जमा नहीं करना है at the time of registration जब आप फॉर्म को फिल करेंगे, और ना तो आपको यहाँ पर एक भी रुपीज खर्च करना है। बात आती है अप्लाई कैसे करना है, तो सिंपली आपको बडी फॉर स्टडी का ऑफिशियल साइट में जाकर के रजिस्ट्रेशन करना, उसके बाद अप्लाई नाउ का एक बटन दिखेगा जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पर इनके ऑफिशियल साइट पर पहुंच जाइएगा, आईईटी scholarship के ऑफिशियल साइट पर पहुंच जाइएगा। वैसे डायरेक्ट लिंक भी मैंने आप सभी को प्रोवाइड कर रखा है डिस्क्रिप्शन में, जिसके थ्रू आप लोग यहाँ पर डायरेक्ट पहुंच जाइएगा इस पेज पर। तो इस पेज पर आपको सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होने वाला है, अवार्ड का प्रोसेस क्या होने वाला है, प्राइस समरी क्या होने वाली है, एक एक करके सारे के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं डेट्स के बारे में। सबसे पहले एप्लीकेशन ओपन आपकी कब होने वाली है, तो तीन अप्रैल को यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है एप्लीकेशन। एप्लीकेशन की क्लोज डेट यहाँ पर जून थ्री होने वाली है। इसी के साथ announcement of shortlist for online test, एक बार अगर आप एप्लीकेशन को सबमिट कर देंगे उसके बाद आपकी ऑनलाइन टेस्ट होने वाली है, जिसकी डेट यहाँ पर जून नाइनटीन टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री होने वाली है। इसी के साथ shortlisted students pick their slots to appear for online test, उसके बाद एक और ऑनलाइन टेस्ट होने वाली है जिसके लिए आपको अपनी स्लॉट को बुक करना होगा। सारी इन्फॉर्मेशन आपको आपके मेल के थ्रू प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो यहाँ पर तेईस जून से लेकर के पच्चीस जून तक आप लोग अपने स्लॉट को बुक कर सकते हैं। तीन दिन के लिए स्लॉट्स यहाँ पर ओपन होती है, तो उसी तीन दिन में आपको स्लॉट्स को बुक करना होता है। फिर जो भी शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट होंगे उनका एक ऑनलाइन टेस्ट होने वाला है जुलाई चार से लेकर के जुलाई छह तक। उसके बाद अनाउंसमेंट होने वाला है, जो भी रीजनल राउंड के यहाँ पर रनर अप होने वाले हैं उनका अनाउंसमेंट जुलाई टेन को होने वाला है। उसके बाद रीजनल प्रेजेंटेशन राउंड ओपन होने वाला है जो कि जुलाई बाईस से लेकर के पच्चीस तक चलने वाला है। उसके बाद यहाँ पर नेशनल फाइनल्स होने वाला है, उसके बाद विनर का अनाउंसमेंट होने वाला है। तो ये तो इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में हमने यहाँ पर बात कर ली। तो फाइनली अब बात कर लेते हैं क्या क्या पैटर्न होने वाला है scholarship पे अप्लाई करने के बाद आगे की क्या प्रोसेस होने वाली है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहला स्टेज वन होने वाला है जिसमें कि ऑनलाइन एप्लीकेशन एंड एवोल्यूशन होने वाला है। Student apply for the IIT India scholarship award 2023 online on this website. आप लोग यहाँ पर ऑनलाइन इस वेबसाइट पर जाकर के अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आप देखेंगे जो भी इनकी क्राइटेरिया है उसे आप लोग अगर फुलफिल कीजिएगा तो ही आपको यहाँ पर सेलेक्ट किया जाएगा। इसी के साथ थोड़ी नीचे जाने के बाद कुछ एडवांटेजेस भी आपको यहाँ पर दिखाए जा रहे हैं, जैसे कि अगर एकेडमिक्स में आपके सिक्सटी परसेंट है या फिर एक्स्ट्रा सर्कुलर एक्टिविटीज़ में आपको 20 परसेंट यहाँ पर दिए जाएंगे, आउटरीच में 10 परसेंट दिए जाएंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया था, अगर आपने कोई सेमिनार वगैरह यहाँ पर किया है तो उससे आपको यहाँ पर बेनिफिट मिल सकती है। तो इस टाइप की चीज़ों से आप लोगों को यहाँ पर एडवांटेज मिल सकती है। स्टेज वन को कंप्लीट करने के बाद आप लोग स्टेज टू में पहुंच जाइएगा, जो कि ऑनलाइन टेस्ट होने वाला है। Shortlisted applicants from stage one will be invited to take an all India online test. आपको ईमेल के थ्रू यहाँ पर इन्वाइट कर दिया जाएगा, जिसमें कि आपको ऑल इंडिया ऑनलाइन टेस्ट होने वाला है, जिसे आपको अटेम्प्ट करना होगा। उसके बाद there will be total fifty multiple choice questions. बस आपके यहाँ पर टोटल फिफ्टी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगी, जिसे आपको यहाँ पर अटेम्प्ट करना होगा। अगर बात करें क्वेश्चन किससे यहाँ पर रिलेटेड होने वाला है, तो आप लोग देख सकते हैं physics, chemistry, mathematics, mechanical, electrical, electronics and computer science के फील्ड से यहाँ पर क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, जिसे आप लोगों को यहाँ पर अटेम्प्ट करना है। अगर आप लोग यहाँ पर अच्छे मार्क्स को लाइएगा तो आप लोग यहाँ पर स्टेज थ्री में पहुंच जाइएगा। स्टेज थ्री में यहाँ पर रीजनल राउंड्स होने वाले। In this regional level assessment the application shortlisted from each region will present on the topics that will be given by the jury members. तो स्टेज थ्री में, राउंड थ्री में यहाँ पर आपका क्या होने वाला है, आपको यहाँ पर एक टॉपिक दी जाएगी जिसको आपको यहाँ पर रिप्रेजेंट करना होगा। तो कुछ इसी तरीके से यहाँ पर आपको टाइम दी जाएगी, टॉपिक दी जाएगी जिसे आपको यहाँ पर अच्छी तरीके से बनाना होगा। इसके बाद यहाँ पर आप लोग अगर सेलेक्ट हो जाएंगे तो स्टेज फोर में पहुंच जाइएगा। स्टेज फोर में आपको यहाँ पर क्या करना होगा, the national finals of IET Indian Scholarship Awards 2023 will be held tentatively in August 2023। जो नेशनल फाइनल्स होने वाला वो अगस्त 2023 में होने वाला है। पांच ही विनर्स रहने वाले नेशनल्स में। The five winners from the regional rounds will make their presentation on the on their technology solution. जो भी आपको आपको प्रॉब्लम यहाँ पर दिया जाएगा उसे आपको टेक्नोलॉजी की मदद से उसका सॉल्यूशंस आपको प्रोवाइड करना होगा, उसे आपको प्रेजेंट करना होगा। तो ये आपका यहाँ पर फाइनल टास्क होने वाला है। तो कुछ इसी तरीके से चारों टास्क को आपको यहाँ पर कंप्लीट करना है, चारों स्टेजेस को आपको यहाँ पर क्लियर करनी होगी। उसके बाद आप सभी अगर यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएंगे तो आप सभी को scholarship भी यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। तो फाइनली कुछ इसी तरीके से सारी चीज़ों को आप लोग जाकर के एक बार अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। एलिजिबिलिटी में मैंने आपको बता दी कौन कौन से लोग एलिजिबल होने वाले। अवार्ड प्रोसेस की अगर बात करें तो अवार्ड के प्रोसेस यहाँ पर क्या होने वाले होने वाली एक बार आप लोग अच्छे तरीके से जाकर के देख लीजिएगा। इसी तरह यहाँ पर फ्रिक्वेंटली आस्क्ड के क्वेश्चन भी पूछे गए, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे गए, तो मैं आप सभी को एक बार यहाँ पर दिखा देता हूँ। Where is the online test conducted, online test कहाँ होने वाला है? The online test will be conducted on the scholarship platform itself. यहाँ पर आप देखेंगे इसी scholarship के प्लेटफॉर्म पर ऑनलाइन टेस्ट होने वाला है। You need to log in with your registered email address and password to access the exam module. आपको अपने रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस और पासवर्ड के साथ यहाँ पर लॉग इन या फिर लॉग इन करनी होगी, जिसके बाद आप सभी यहाँ पर इसे एसेस कर पाएंगे। इसके बाद I am not able to book a slot for my online test. अगर आप लोग यहाँ पर अपने ऑनलाइन टेस्ट के स्लॉट को बुक नहीं कर पाइएगा तो ऐसे कंडीशन में आपको क्या करनी होगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं, please do not attempt to book the test slot now, the test booking window will be open for three days, twenty third June to twenty fifth June. अभी सिर्फ और सिर्फ जाकर के आपको रजिस्ट्रेशन करना, उसके बाद आपको तेईस से लेकर के पच्चीस जून के बीच इसी प्लेटफॉर्म पर आना है, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड के क्वेश्चन में आना है, जहां पर आपको लिंक दी गई है जिसमें आपको लॉगिन करके अपने स्लॉट को यहां पर बुक करना होगा।
इसी के बाद अगर बात करें यहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। जब भी आपका टेस्ट होने वाला है, जब भी टेस्ट की यहाँ पर बुकिंग स्टार्ट हो जाएगी तो आपको मेल के थ्रू यहाँ पर आप देखेंगे आपको रिमाइंडर दे दी जाएगी। What happens after I book my slot, slot को बुक करने के बाद क्या होगा, you will get a confirmation email to your registered email ID. यहाँ पर आप देखेंगे आपको आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी में अगर आपके स्लॉट यहाँ पर बुक हो जाएगी तो एक कंफर्मेशन ईमेल भी आपको सेंड कर दिया जाएगा। What are the dates for online test की डेट क्या होने वाली है आप देख सकते हैं ट्वेंटी थर्ड जून से लेकर के ट्वेंटी फिफ्थ जून में आपकी ऑनलाइन टेस्ट होने वाली है। इसी के साथ यहाँ पर क्वेश्चंस के सब्जेक्ट से रहने वाले थे physics, chemistry, mathematics, computer science, electrical engineering, electronics, mechanical से क्वेश्चंस यहाँ पर होने वाले हैं। How long will the exams last, यहाँ पर एग्जाम्स के यहाँ पर the duration of the exams for 70 minutes with an additional 2 minutes at the start of the exam. For a quick introduction to IET, यहाँ पर टोटल 72 मिनट्स के यहाँ पर आपके एग्जाम्स होने वाली, ऑनलाइन असाइनमेंट होने वाली, ऑनलाइन टेस्ट होने वाली है। इसी के साथ एक बार आप लोग अच्छे तरीके से भी सारी इन्फॉर्मेशन को देख लीजिएगा। मैंने लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में ऑफिशियल साइट की भी प्रोवाइड कर दी है। बहुत ही सिंपल होने वाला रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। इस टाइम आपको कुछ भी यहाँ पर सबमिट नहीं करना। एक बार शॉर्टलिस्ट होने के बाद ही आप लोगों को यहाँ पर सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो भी आपसे मांगे जाएंगे उसे सबमिट करना होगा। लेकिन एक चीज को याद रखिएगा, आप लोगों को यहाँ पर एक भी रुपया खर्च नहीं करना है। किसी भी फ्रॉड के चक्कर में मत पड़ जाइएगा, किसी भी ऐसे ईमेल का आप लोग रिप्लाई मत कर दीजिएगा जो कि इससे रिलेटेड नहीं होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपसे कुछ कोई पैसे यहाँ पर नहीं मांगा जा रहा, ना तो कोई डॉक्यूमेंट्स आपसे अभी फिलहाल मांगी जा रही है। तो सिंपली रजिस्ट्रेशन करने के लिए first name, last name, mobile number, landline number अगर आपके पास है तो दे सकते हैं। ईमेल आईडी, यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट कर सकते हैं, कॉलेज इंस्टीट्यूट को सेलेक्ट कर सकते हैं, ईयर को सेलेक्ट कर सकते हैं, स्टेट, सिटी। इसी के साथ आप अगर मेल है फीमेल है उससे आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा अपने जेंडर को। How did you come to know about the IET scholarship के बारे में आपको कैसे पता लगा उसे आप लोग यहाँ पर फिल कर दीजिएगा। उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद सारी इन्फॉर्मेशन आपको आपके मेल के थ्रू यहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाएगी। जो भी आगे की कम्युनिकेशन होगी आपके मेल के साथ ही होगी, तो मेल के साथ आप लोग यहाँ पर अपडेटेड रहिएगा। तो फाइनली आज के इस वीडियो में मैंने आपको पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी कैसे आपको इस scholarship प्रोग्राम के लिए रजिस्ट्रेशन करना है। इसी के साथ मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा आप सब भी जरूर रजिस्ट्रेशन कीजिएगा, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री प्रोग्राम होने वाला है, कोई भी पैसे नहीं लग रहे हैं इसके अंदर। बस आपको यहाँ पर ऑनलाइन टेस्ट देनी होगी, एटलीस्ट आपको नया एक्सपीरियंस यहाँ पर मिलने वाला है, कैसी क्वेश्चन यहाँ पर रहती है, क्योंकि ऑल इंडिया लेवल के यहाँ पर एग्जाम होने वाली है, तो आपको अटेम्प्ट बिल्कुल करना चाहिए। इससे आपको नई एक्सपीरियंस मिलेगी, कुछ नया सीखने का यहाँ पर मौका मिलेगा। इसी के साथ उम्मीद करूंगा आज के वीडियोज आप सभी को इन्फॉर्मेटिव लगी हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।